हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं यहाँ सब मुंबई घूमने गए थे और यहाँ पर सभी वापस मुंबई से लौट रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। अरे श्याम की पापा, मुंबई तो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आ गया है। कितना अच्छा जगह है रहने के लिए, मुझे तो मजा ही आ गया मुंबई घूमकर। पता नहीं अब कब जाना होगा फिर से हमारा मुंबई। बहुत ही मजा आया श्याम के पापा, आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया, आपने बहुत ही अच्छे से हमें पूरा मुंबई घुमा दिया। <laughs> वैसे श्याम के पापा, आपने सारा सामान रख लिया है ना अच्छे से? होटल में कुछ छोड़ वोड़ कर तो नहीं आ गए हैं ना? अरे नहीं राधा, तुम चिंता मत करो, मैं सब लेकर आया हूँ। वैसे तुम क्या बोल रही हो कि अगली बार नहीं जाने को मिलेगा? अगली बार हम बैंगलोर चलेंगे घूमने। अरे क्या सच में श्याम के पापा, आप तो बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, लगता है आपका मूड बहुत ही अच्छा है आज। अरे हाँ मेरी भोली राधा, मेरा मूड तो हमेशा अच्छा होता है। अपने फैमिली के साथ जहाँ जाओ घूमने वहाँ पर अच्छा लगता है, तुम्हें तो पता ही है राधा। अरे राहुल, तुम कब से बिरयानी खा रहे हो? देखो मैं तो कब का खा चुकी। तुम बिना कितने ज्यादा भूख हो, जल्दी जल्दी खाओ। आखिर इतना धीरे धीरे कौन खाता है? <laughs> अरे सोनम, तुम तो रहने दो, देख रहा था मैं तुम कैसे खा रही थी जानवरों के जैसे, जिसे कितना ज्यादा भूख लगा था। मैं तो भाई अच्छे से खाता हूँ क्योंकि जल्दी का काम तो शैतान का होता है, और तुम तो सबसे बड़ी शैतान हो। <laughs> अरे देखो जरा, ये दोनों फिर से शुरू हो गए। लेकिन कितनी अच्छी बात है कि मुंबई में ये लोग एक बार भी नहीं झगड़े। <laughs> अरे वैसे मैं बताऊँ तो मुझे सबसे ज्यादा जुहू चौपाटी में मजा आया, वहाँ पर तो मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आया। वैसे बच्चों, तुम सबको जो पसंद था वो सब तुमको मिल गया है ना? कोई नाराज होकर तो नहीं जा रहा है? अरे आंटी, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। मुझे जो जो पसंद आया था वो आप सबने लेकर ही दे दिया। बस मम्मी की थोड़ी सी याद आ रही थी, बाकी सब तो बहुत ही ज्यादा मजा आया। <laughs> बहुत ही मजा आया। चलो अच्छा है कि सारे बच्चे खुश हैं तो हम भी खुश हैं। लेकिन हाँ, ये बात तो सच है कि सोनम के पापा होते तो और भी मजा आता। वैसे बच्चों ये बताओ कि तुम सबको सबसे ज्यादा मजा कहाँ पर आया, जरा मैं भी तो देखूं। अंकल मुझे बीच पर। अरे नहीं अंकल, मुझे तो मॉल में बहुत ही अच्छा लगा था और वहाँ भी। अरे अरे बच्चों, एक एक करके बोलो, मुझे भी जानना है कि तुम सबको सबसे ज्यादा मजा कहाँ पर आया है। <laughs> जल्दी बताओ सोनम। बस हाँ, एक जगह तो मैं बहुत ही ज्यादा परेशान हो गई थी, जहाँ पे राधा का पर्स गुम गया था, है ना राधा, तुम्हें याद है क्या? <laughs> वो तो अच्छा हुआ कि श्याम ने देख लिया, कैसे वहां पर डट कर बैठ गया, हट ही नहीं रहा था। अचानक से नजर गई मेरी तुम्हारे पर्स के ऊपर। अरे हाँ दीदी, आप सही बोल रही हैं, मेरा बेटा तो बहुत ही ज्यादा समझदार है, उसके अंदर पैसे और होटल की चाबी सब रखी हुई थी। अच्छा हुआ था कि श्याम ने देख लिया था, मेरा प्यारा बेटा। <laughs> वैसे हाँ, श्याम ने तो बिल्कुल भी मस्ती नहीं की इस बार, मेरे साथ ही था हर टाइम।
वैसे अंकल मुझे मॉल में सबसे ज़्यादा मज़ा आया, वहाँ पर जो हमने आइसक्रीम खाई थी वो तो मुझे अभी तक याद है। और हाँ, वहाँ पर तो अपने आप ऊपर चढ़ने वाली सीढ़ी भी थी, उस पर तो और भी ज़्यादा मज़ा आया। राहुल तो गिरने भी वाला था। <laughs> मुझे बहुत ही ज़्यादा हंसी आ रही थी।
अरे सोनम भी ना कभी भी चुप नहीं बैठ सकती है, हमेशा मेरी मजाक उड़ाती रहती है।
अरे अरे राहुल, तुमने कुछ बोला क्या मुझे? जल्दी बताओ क्या बोला, वरना देख लेना मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। और यहाँ श्याम को अचानक छीछी लग जाती है और फिर नीचे उतरकर अकेले ही कहीं पर जाने लगता है। अरे अरे श्याम, तुम नीचे क्या कर रहे हो बेटा, क्या हुआ? अरे कहीं तुम्हें छीछी तो नहीं आई है? वही तो बोलो, पूरे रास्ते तुमने छीछी नहीं किया है। और, और वहां पर क्या कर रहे हो? निकलो बेटा, वहां पर छीछी मत करना वरना हमें बहुत ही डांटेंगे। श्याम भी ना। चलो मैं तुम्हें टॉयलेट लेकर चलती हूँ बेटा। अच्छा दीदी, मैं श्याम को छीछी करवाने के लिए लेकर जा रही हूँ, ठीक है ना? और अभी थोड़ी देर में आ जाऊंगी, आप सब बैठिए। हाँ हाँ श्याम रुको, मैं चल रही हूँ बेटा। ये बोलकर राधा श्याम को टॉयलेट लेकर जाने लगती है। चलो चलो चलते हैं जल्दी, वरना श्याम मेरे ऊपर ही कर देगा। और यहाँ पर सभी अच्छे से बिरयानी खाकर बैठ जाते हैं।
चलो कल सुबह हम अपने स्टेशन पर पहुंच जाएंगे, बहुत ही थक गया हूँ मैं।
हाँ, अरे मम्मी मुझे भी बहुत ही जोर से नींद आ रही है, मुझे सोना है।
हाँ, अरे हाँ मुझे भी बहुत ही जोर से नींद आ रहा है, मैं तो जा रहा हूँ सोने।
अरे हाँ रात होने वाली है, बच्चों को नींद आने लगा। अच्छा कृष्णा सुनो जरा, तुम बैग वो सब नीचे रख दो अच्छे से, बच्चों को नींद आ रही है, वो जाकर सो जाए अच्छे से, अभी थोड़ी देर में रात हो जाएगी। अच्छा राहुल बेटा तुम जाकर ऊपर सो जाओ अच्छे से, ठीक है ना?
अरे हाँ हाँ चंदा जी रुकिए, मैं अभी सारा बैग वैग रख देता हूँ अच्छे से, नींद तो मुझे भी काफी आ रही है।
और यहाँ राधा श्याम को छीछी करवा कर वापस आ जाती है। क्या श्याम तुम भी ना मुझे कितना ज्यादा परेशान करते हो, सारे पैसेंजर को भी परेशान कर दिया। चलो जल्दी। अरे अरे ये क्या, यहाँ पर तो सब सो गए, लगता है बच्चे बहुत ही ज्यादा थक गए हैं। अरे दीदी आप क्यों नहीं सोए, आप क्यों जागे हो? अरे राधा मैं बस तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। वैसे इतनी ज्यादा देर कैसे हो गया, देखो तुम कब से गई थी और अभी आई हो। चलो आओ बैठ जाओ। अरे हाँ दीदी, वो श्याम देखी ना मस्ती करने लगा, इधर उधर भागने लगा, तो क्या कर सकती थी, सारे पैसेंजर्स को परेशान कर दिया श्याम ने। श्याम को भी नींद आ रही है, पहले उसे सुला देती हूँ। चलो मेरे प्यारे श्याम, मैं तुम्हें सुला देती हूँ अच्छे से। और यहाँ राधा श्याम को सुलाने जाने लगती है। चलो यहाँ पर सो जाओ मेरे प्यारे श्याम। ला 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 लोरी, दूध की कटोरी। अरे वाह श्याम तो सो गया। चलो अब इसे चिंकी के पास सुला देती हूँ अच्छे से। हाँ देखिए दीदी सारे बच्चे सो गए, अब हम भी सो जाते हैं, मुझे तो बहुत ज्यादा नींद आ रही है। अरे हाँ राधा मुझे भी नींद आ रही है, चलो चलकर सोते हैं। गुड नाइट दीदी आपको। और यहाँ पर सभी अपने अपने जगह पर सो जाते हैं।
और यहाँ सुबह हो चुकी है, लेकिन ये क्या, ये सभी तो अभी तक सो रहे हैं और स्टेशन तो बस आने ही वाला है।
अरे मैं तो थक ही गया, रात भर अच्छा डब्बा ढूंढते ढूंढते तो मैं पागल हो गया हूँ। यहाँ पर तो कोई पैसे वाला नहीं आया है। चलो ये आखिरी डब्बा है, यहाँ पर भी देख लेता हूँ, शायद कुछ चोरी करने को मिल जाए, हाथ में लग जाए कुछ। चलो जाकर देखता हूँ। अरे अरे ये क्या, इनके पास तो ढेर सारा सामान है। <laughs> और ये सब तो सो रहे हैं, ये अच्छा मौका है। चलो मैं जाता हूँ। कितने बड़े बड़े सूटकेस है, लगता है इसके अंदर पूरे पैसे भरे हुए हैं। ये लोग तो बहुत ही ज्यादा अमीर दिख रहे हैं। कोई जागा तो हुआ तो नहीं है, पहले अच्छे से देख लेता हूँ, वरना पकड़ा जाऊंगा तो पुलिस के हाथ लग जाऊंगा। चलो धीरे धीरे जाता हूँ। अरे वाह, यहाँ पर तो सब सो रहे हैं। अरे ऊपर भी सब सो रहे हैं। चलो चलो यही अच्छा मौका है।
और यहाँ चोर चोरी करने लगता है।
अरे इस बैग में क्या है, कितना ज्यादा भारी है ये, लगता है इसके अंदर पूरा माल भरा हुआ है। चलो यहाँ से भागता हूँ जल्दी से, वरना ये लोग बस जागने ही वाले होंगे। <laughs> हो, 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 आज तो मजा ही आ गया, बहुत ही बड़ा माल हाथ लगा है। चलो जाता हूँ।
ये बोलकर चोर वहां से चोरी कर कर भाग जाता है और यहाँ पर सभी सो रहे हैं। और फिर अचानक से श्याम के पापा उठ जाते हैं।
हो, अरे ये क्या, सुबह हो गई है, चलो उठ जाता हूँ जल्दी से। अरे लगता है अभी सब लोग सो रहे हैं। अरे हाँ, हमारा स्टेशन तो बस आने ही वाला था। अरे ये क्या, लगता है ट्रेन भी रुकी हुई है, लगता है हमारा स्टेशन आ गया। चलो मैं सबको जगाता हूँ जल्दी से। ये सब लोग तो घोड़े बेचकर सो रहे हैं। अरे हमारा स्टेशन तो आ गया है, चलो मैं जगाता हूँ सबको। राधा राधा चलो उठ जाओ जल्दी से। राधा जल्दी उठो, हमारा स्टेशन आ चुका है, उठो जल्दी भाई, उठो वरना हमारा स्टेशन छूट जाएगा। राधा उठो जल्दी। अरे लगता है ये लोग बहुत ज्यादा थक गए हैं। चंदा जी, सोनम जल्दी उठ जाओ, जल्दी उठ जाओ भाई, हमारा स्टेशन आ चुका है, उठो जल्दी।
अरे कृष्णा मुझे माफ कर दो, मेरी आंखें नहीं खुली। अच्छा ठीक है, जल्दी से सारे बच्चों को जगाओ, हमको जल्दी से उतरना पड़ेगा। श्याम बेटा, चिंकी बेटा, चलो उठ जाओ जल्दी से। अरे श्याम उठो बेटा, चलो हमारा गांव आ गया है, अब हमको चलना पड़ेगा। चलो चिंकी तुम भी उठ जाओ बेटा। हो अरे मम्मी हम घर पर पहुंच गए हैं क्या? मुझे पापा से मिलना है, जल्दी चलिए।
अरे हाँ सोनम, अभी जल्दी ही मिलेंगे तुम्हारे पापा से।
और यहाँ श्याम के पापा सारा सामान निकाल रहे होते हैं।
अरे अरे ये क्या, ये तो एक ही बैग है, बाकी का बैग कहाँ पर है? यहाँ पर भी नहीं दिख रहा है। अरे राधा,
क्या हुआ श्याम के पापा?
अरे राधा हमारा एक बैग नहीं मिल रहा है, कहाँ पर गया?
अरे कौन सा बैग, देखिए ना यहीं कहीं पर होगा। अरे
अरे नहीं राधा, मैं हर जगह ढूंढ चुका हूँ, लगता है हमारे डब्बे में चोरी हुई है, कोई चोर हमारा बैग उठाकर लेकर गया है।
अरे ये क्या बोल रहे हैं श्याम के पापा आप?
अरे हाँ, थोड़ी देर पहले मैंने भी कुछ आवाज सुना था, चलो जाकर बताता हूँ अंकल को, शायद वो चोर ही था।
ये बोलकर राहुल नीचे उतरने लगता है।
अरे हाँ अंकल, मैंने भी थोड़ी देर पहले बहुत ही जोर से आवाज सुना था, वो तो मुझे लगा कि आप हैं तो मैं सो गया, मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन शायद वो चोर ही था। अभी उसे ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, अगर आप जाएंगे स्टेशन पर तो उसे पकड़ सकते हैं, जाइए जल्दी अंकल। अरे हाँ राहुल बेटा, तुम सही बोल रहे हो। अच्छा राधा, मुझे चलना चाहिए, मैं जाकर देख लेता हूँ एक बार, शायद वो चोर यहीं कहीं आस पास ही हो, मैं उसे पकड़ लूंगा, ठीक है ना? तुम और चंदा जी बाकी का सामान लेकर स्टेशन पे उतरो, ठीक है ना? मैं जाकर देखता हूँ। चलो जाकर देखता हूँ, उसमें ही हमारा सारा सामान रखा हुआ है।
और यहाँ पर चोर सारा सामान लेकर भाग रहा होता है।
अरे भाई इस बैग में क्या है आखिर, कितना वजन है, चलो भागता हूँ। अरे कहाँ पर है चोर? अरे कहाँ पर? अरे अरे चोर रुक जा रुक जा, कहाँ पर भाग रहा है तू, ऐसे कैसे जाने दो तुझे? अरे छोड़ दो मुझे, छोड़ दो मुझे, जाने दो। अरे हमारा सामान लेके ऐसे ही तुम्हें जाने दे, यहाँ पर आओ तो जरा। ये ले, चोरी करते हुए शर्म नहीं आती, बेशर्म कहीं का, इतना वजन सामान लेके कैसे भाग रहा था। अरे भाई साहब मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो, अगली बार कभी भी चोरी नहीं करूंगा। अरे छोड़ दो छोड़ दो, मैं चला जाऊंगा यहाँ से अब। एक तो चोरी और ऊपर से सीना चोरी, ऐसे ही नहीं जाने दूंगा तुझे। अरे भाई छोड़ दो मुझे, मत मारो मुझे, जाने दो।
और मारिए अंकल उसे, और मारिए, हमारा सामान लेकर कैसे भाग रहा था, है ना चिंकी? हाँ अंकल, और मारिए उसे।
हाँ हाँ और मारिए अंकल, बोली तो मैं भी आ जाता हूँ उसे मारने के लिए। अब बता कभी और चोरी करेगा तू? अरे नहीं भाई साहब, मैं कभी भी चोरी नहीं करूंगा, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, जाने दो। अरे कोई समझाओ इसे वरना मैं मर जाऊंगा।
अच्छा ये बात चोरी करते हुए नहीं समझ में आई थी
कि अगर पकड़ा गया तो कितना मार पड़ेगा, तुझे तो और मारना चाहिए। ये ले ये ले, इन चोरों से तो मैं थक गया हूँ। अरे भाई माफ कर दो मुझे, माफ कर दो।
अरे श्याम के पापा बस कर दीजिए, छोड़ दीजिए बेचारे को, वरना वो मर जाएगा, जाने दीजिए उसे। और यहाँ श्याम के पापा भी आ जाते हैं।
चलो जाकर देखता हूँ, सब आ गए होंगे। अरे ये क्या हो रहा है यहाँ पर?
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.